दोस्तों बेंचमार्क के बारे में आज बताता हूँ, बेंचमार्क स्कोर चेक करना क्या होता है। आजकल है ना एक ट्रेंड सा चल गया है कि बहुत सारे बंदे ना कंपेयर करते हैं अपने से अपने फ़ोन को दूसरे के फ़ोन से कि मेरा बेंच Antutu में मेरा बेंचमार्क इतना रन किया है, इतना स्कोर आया, इतने हज़ार आया और तेरा इतना कम आया, तो भाई तेरे वाला ख़राब है मेरा वाला सही है। ऐसा कुछ नहीं होता। ये Antutu पेंतुतु कुछ नहीं, आपको फ़ोन थ्रू बनाने का एक तरीका होता है कंपनियों का। ये आप मान लीजिए, देखिए इससे ये क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है आपके फ़ोन में, वो इंस्टॉल कर दिया जाता है, उसके बाद वो उसे चेक करता है कि आपके रैम रोम, आपके सी पी यू, जी पी यू, इनको चेक करके वो बताता है, एक टास्क देता है कि भाई ये चीज़ें करके दिखा। तो वो सी पी यू वगैरह जितना अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाते हैं उसका एक स्कोर जनरेट करके आपके सामने वो दिखा देता है। ये होता है आपका बेंचमार्क रन करना, उसका स्कोर चेक करना कि कितना स्कोर इसमें आया। देखिए हम मोबाइल रिपेयर वाले हैं, हमने आज तक तो ये काम करे नहीं, ये काम करके हम चेक नहीं करते कभी मोबाइल फ़ोन को, क्योंकि हमारे पास अपने टूल्स होते हैं अलग से, हम सॉफ्टवेयर के जरिए चेक कर लेते हैं, हम हमारे पास हार्डवेयर टूल्स होते हैं, हम इनके जरिए मोबाइल फ़ोन को चेक कर लेते हैं, हमें ये चीज़ें चेक करने की जरूरत नहीं पड़ती। ये एक पब्लिक को मैनिपुलेट करने का एक तरीका होता है कंपनियों का कि एक दूसरे पर लालचन डालना कि भाई हमने इस वक्त इतना स्कोर का सी पी यू बनाया, इतने स्कोर का इसमें इतना स्कोर आएगा। तो ये चीज़ें इससे क्या होता है, कस्टमर पे एक वो प्रभाव सा पड़ता है, वो देखता है कि अरे हाँ यार ये इसमें इसको इस फ़ोन को ख़रीदूंगा। भाई दो तीन महीने बाद फिर दोबारा नया फ़ोन लॉन्च हो जाता है, उसमें फिर से अलग से कोई सी पी यू अलग से अलग आ जाता है, उसका स्कोर फिर बढ़ा हुआ आता है। तो ये एक एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी इसको बोल लीजिए। बाकी इसको देख के आप जज मत कीजिएगा कि ये ज़्यादा अच्छा फ़ोन हो जाएगा या फिर इससे कम आ रहा है तो ये ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। कम वाला अच्छा परफॉर्मेंस दे जाता है कभी कभी, जिसका स्कोर कम आता है। जैसे कि माना जाता है कि भाई तीन लाख से छः लाख के बीच में अगर जिसका स्कोर आता है तो वो थोड़ा हैवी ड्यूटी में काम कर सकते हैं उस फ़ोन से। देखिए ये चीज़ें काफ़ी हद तक ठीक भी होती हैं और काफ़ी हद तक ये मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि भाई ये मैनिपुलेट करने का तरीका भी होता है ना। तो भाई हमने तो ऐसा कुछ देखा नहीं है, ऐसा ये मोबाइल रिपेयरिंग फील्ड में हमें किस ज़रूरत पड़ी Antutu पेंतुतु की या फिर गीक गीक बेंच की, ये इनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। आजकल मैं देखता हूँ कि दो दोस्त मिलके आप आपस में कंपेयर कर रहे होते हैं एक दूसरे के फ़ोन को कि मैं चल ये वाला रन करता हूँ, मैं Antutu में चेक करता हूँ मेरा स्कोर कितना आ रहा है, तो दूसरा कहता है मैं गीक गीक बेंच में चेक करता हूँ। तो भाई इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए, इन चीज़ों से आप जज नहीं कर सकते एक मोबाइल फ़ोन को। देखिए काफ़ी काफ़ी कंपनियाँ है ना पकड़ी भी गई हैं इस चीज़ के बारे में, आपने न्यूज़ में भी सुना होगा कि ये बेंचमार्क के नाम पे अपना स्कोर वगैरह फिक्स रखते हैं, उसके बाद पब्लिक को बेवकूफ़ बना रहे हो, तो फिर क्या फ़ायदा भाई ऐसी चीज़ें अपने फ़ोन में ही इंस्टॉल करने का, जब ये कंपनियाँ खुद ही फिक्स कर लेते तो इन चीज़ों को। तो इनके चक्करों में ना पड़े भाई। बहुत सारे बंदे कमेंट कर रहे थे इस चीज़ की कि सर इसके बारे में बताइए क्या चीज़ है। तो आपको देखिए इसके बारे में बताता हूँ। मान लीजिए हम किसी फ़ोन को चेक कर रहे हैं, हमने दो तीन घंटे उस फ़ोन को चेक किया, कभी गेम चलाया उसमें, हैवी हैवी काम किए उसमें, हमने दो तीन घंटे फ़ोन को चेक किया। हम मान लो किसी से फ़ोन खरीद रहे हैं या सेकेंड हैंड भी खरीद रहे हैं, या फिर नया खरीद रहे हैं। तो हम भाई नया फ़ोन जब भी लेते हैं ना, एक तो सिंपल सी बात है भाई, जब भी हम नया फ़ोन खरीदेंगे तो भाई कोई दुकान वाला चलाने देगा आपको फ़ोन, वो आपको डमी दिखाता है, वो कहता है इसके ऊपर जो स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है ना, आप ये देख ये पढ़ लीजिए, बाकी इसको इसका रिव्यू देखना हो तो यूट्यूब वगैरह पे देख लो या इसकी वेबसाइट पे देख लो, मगर आपको नया फ़ोन चला के नहीं दिखाएगा एक दो घंटे के लिए, कोई भी नहीं दिखाएगा भाई, क्योंकि उनका रूल होता है, मोबाइल मोबाइल की शॉप का है ना एक रूल होता है भाई, जै, जैसे नया फ़ोन अनबॉक्स कर लेते हो ना आप, उसके बाद उसे ऑन कर देते हो तो उसकी टाइमिंग चालू हो जाती है कि वो आज से बिका है। तो इसीलिए वो आपको कभी भी नया फ़ोन कोई भी चला कर नहीं दिखाता। अब आपने देखा होगा किसी भी दुकान पर आप मोबाइल फ़ोन खरीदने गए होंगे ना, तो आपको फ़ोन चला के नहीं दिखाता, वो जब भी चलाता है जब आपसे पेमेंट, जो काम है ना हम घंटों में हम चेक करते हैं ना एक मोबाइल फ़ोन में, वो काम ये Antutu और ये Geekbench वगैरह जो सॉफ्टवेयर होते हैं ये थोड़ी देर में कर देते हैं, बता देते हैं कि इसका सी पी यू कितना पावरफुल है, जी पी यू में क्या परफॉर्मेंस दे रहा है, काफ़ी सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। मगर इनसे ये फैसला नहीं हो जाता कि ये फ़ोन पास हो चुका है, ये फ़ोन अच्छा हो गया, ऐसा कुछ नहीं है भाई। एक एक महीने में प्रॉब्लम आ जाती है फ़ोन के अंदर, हमारे हमारे पास रिपेयर होने आ जाते हैं। नया नया फ़ोन, नए नए फ़ोन में प्रॉब्लम आ जाती है, नए नए मदरबोर्ड में प्रॉब्लम आ जाती है। तो क्या उनका चेक नहीं किया गया था कंपनी में? सारा चेक किया गया था। तो इनको मैं कहूँगा कि अवॉइड कीजिए, इन पर इतना भरोसा मत कीजिए, इतने भरोसे लायक ये नहीं होते हैं, ये सारी अदर एप्लीकेशन होती हैं। तो ये जानकारी मुझे आपको देनी थी कि इसके बेंचमार्क के बारे में काफ़ी बंदे मुझसे पूछ रहे थे यार कि ये इसको चेक करने का बहुत अच्छा तरीका है। तो भाई तरीका तो सही है, मगर इस पर पूरा भरोसा ना करें, ऐसा नहीं होता। आप जब भी कभी कोई फ़ोन खरीदें, अगर सेकंड हैंड आप अगर कहीं से बाय कर रहे हैं तो इन चक्करों में ना पड़े, दो घंटे दो घंटे का टाइम मांग लीजिए और वहीं चेक कर लीजिए कितना अच्छा परफॉर्मेंस है, उसको गर्म तो नहीं हो रहा है, उसकी डिस्प्ले तो गर्म नहीं हो रही है। चलिए ठीक है, बेंचमार्क के बारे में आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक भी कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोगों को भी पता चले इसकी सच्चाई का, ये क्या चीज़ है। इसी के भरोसे मत बैठ के रहा करो भाई, ये बेंचमार्क वगैरह क्या था, ये मैनिपुलेशन कहते हैं। अच्छा, मैं मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।